मॉर्निंग फ्रेंड्स, edushala में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, हम लोग परीक्षा वाणी पॉलिटी का डिस्कशन कर रहे थे, जिसमें मूल अधिकार तक कंप्लीट किया जा चुका है। तो चलिए आज हम नीति निषेध तत्व और मौलिक कर्तव्य को कंप्लीट करेंगे। फ्रेंड्स, कोई भी सीरीज इस बात पे डिपेंड करती है कि उसकी डिमांड कितनी है। जब आपकी कोई प्रतिक्रिया नहीं आती है तो हमें उसकी डिमांड प्रतीत नहीं होती और हम उसको डंप कर देते हैं। फिर आपकी प्रतिक्रिया आनी शुरू होती है। तो ऐसा ना करें, अगर वीडियो इंपॉर्टेंट है आपके लिए तो आप पहले ही प्रतिक्रिया दें ताकि हम हमें उसकी इंपॉर्टेंस का पता लगता रहे और हम उस सीरीज को जल्द से जल्द कंप्लीट करा दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नीति निषेध तत्व और मूल कर्तव्य। नेक्स्ट चैप्टर है नीति निषेध तत्व और मूल कर्तव्य। चलिए देखते हैं। कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेशन भारत के संविधान में राज्य के नीति निषेध तत्व में समाहित है। अगला देखते हैं, संविधान निम्नलिखित में से किसके शोषण के विरुद्ध अधिकार स्वीकृत करता है? तो ये बच्चों के, स्त्रियों के और जनजातियों के। ऑप्शन सी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राज्य के नीति निषेध तत्व सिद्धांत एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा किया जाएगा। ये किसने कहा था? तो ये के टी शाह ने कहा था। Option D. निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के नीति निषेधक तत्वों में शामिल है? तो इसमें बी केवल दूसरा शामिल है। मादक पेयों और स्वास्थ्य के लिए हानिकारक औषधियों के औषधीय प्रयोजनों से भिन्न प्रयोग पर प्रतिषेध। आगे देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के नीति निषेधक तत्वों में समाहित है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी, पुरुषों और स्त्रियों दोनों के लिए समान कार्य के लिए समान वेतन। अगला क्वेश्चन है, राज्य के नीति निषेधक सिद्धांतों में निम्नलिखित के बारे में संविधान शांत है। तो ये है प्रौढ़ शिक्षा के बारे में। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन एक राज्य के नीति निषेधक तत्व में शामिल है? तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, राज्य देश के पर्यावरण के संरक्षण तथा संवर्धन का प्रयास करेगा। अगला देखते हैं, सूची है, मिलानी है, देख लीजिए। इसमें है अनुच्छेद 40, तो अनुच्छेद 40 ये ग्राम पंचायत से संबंधित है। अनुच्छेद 41 ये काम करने का अधिकार, अनुच्छेद 44 समान नागरिक संहिता और अनुच्छेद 48 कृषि एवं पशुपालन का गठन का प्रावधान करता है। आगे देखेंगे, समान कार्य के लिए समान वेतन भारत के संविधान में सुनिश्चित किया गया है, किसमें? तो ये राज्य के नीति निषेधक तत्वों में सुनिश्चित किया गया है।
राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत किस प्रकार मौलिक अधिकारों से भिन्न है? तो इसका ऑप्शन सी सही है, नीति निदेशक सिद्धांत प्रवर्तनीय नहीं है, जबकि मौलिक अधिकार ये न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय है। आगे देखते हैं, यह धारणा कि भारत एक कल्याणकारी राज्य है सर्वाधिक दृष्टिगत कहाँ से होता है या दर्शित होती है? तो ये होती है ऑप्शन सी, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में प्रस्थापित राज्य की नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत निम्नलिखित प्रावधानों पर विचार करना है। तो इसमें है बी ऑप्शन सही है, दो और तीन, ग्राम पंचायतों को संगठित करना और ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहित करना। आगे देखेंगे, भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, राज्य के नीति निदेशक तत्वों के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन, राज्य नीति के निदेशक सिद्धांतों को भारतीय संविधान में शामिल किए जाने का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है सामाजिक आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना। ध्यान रखिएगा, सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों का विचार कहाँ से लिया गया है? तो ये आयरलैंड से लिया गया है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है? तो ये ए ऑप्शन अनुच्छेद इक्यावन हो जाएगा इसका। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक राज्य नीति निदेशक तत्व में नहीं है? तो इसका ऑप्शन सी सही है, अस्पृश्यता का उन्मूलन। क्यों? क्योंकि यह मौलिक अधिकार में है। आगे देख लेते हैं जो जो इसमें है। पहला, पुरुषों और महिलाओं के समान कार्य के लिए समान वेतन, ये नीति निदेशक तत्व में शामिल है। जीविकोपार्जन एवं पर्याप्त साधनों का समान अधिकार, ये भी है। और कार्य हेतु न्याय संगत और मानवोचित दशाएं, ये भी नीति निदेशक तत्व में शामिल है, डीपीएसपी में शामिल है। अगला देखते हैं, भारत के संविधान के बयालीसवें संशोधन द्वारा नीति निदेशक तत्व में नहीं जोड़ा गया। तो हमें देखना है कि बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा नीति निदेशक तत्व में क्या नहीं जोड़ा गया, तो यह समान आचार संहिता। बाकी बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा ये तीन चीजें जोड़ी गई हैं, देख लीजिए क्या क्या जोड़ी गई हैं। शोषण से बच्चों एवं वयस्कों की सुरक्षा, अगला है समान न्याय और निःशुल्क कानूनी सलाह, अगला उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी। ये तीनों बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई। अगला है संविधान में मौलिक कर्तव्यों को कब सम्मिलित किया गया? तो ये शामिल किया गया 1976 में। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा उद्योगों के प्रबंधन में कामगारों की भागीदारी का प्रावधान किया गया है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए अनुच्छेद तिरालीस।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के प्रति राज्य के उत्तरदायित्व का उल्लेख करता है? तो ये ऑप्शन सी, राज्य की नीति निर्देशक तत्व, डीपीएसपी। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक राज्य नीति निर्देशक तत्व में नहीं है शामिल? तो ये है डी, वो चौदह, सॉरी डी चौदह, चौदह वर्ष की आयु के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा, क्योंकि इसको मूल अधिकार अनुच्छेद 21 ए में शामिल कर दिया गया है। आगे देखते हैं, इनमें से राज्य के नीति सिद्धांतों में सम्मिलित नहीं है, तो कौन सा नहीं है? सूचना का अधिकार। बाकी मद निषेध, समान कार्य हेतु समान वेतन, काम का अधिकार नीति निषेध तत्वों में शामिल है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के नीति निषेध तत्व है? तो इसका आंसर हो जाएगा समान नागरिक संहिता। आगे देखेंगे, भारत के संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, तो देखते हैं, इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। भारत सरकार द्वारा प्रारंभ किए गए सामाजिक सहायता कार्यक्रम भारत के संविधान में उपयुक्त उपबंधों में कौन सा पूरा करते हैं? तो गवर्नमेंट द्वारा जो भी स्कीमें चलाई जाती हैं, जो भी चीज़ें की जाती हैं, जो समाज कल्याण के लिए होती हैं, वो राज्य की नीति निर्देशक तत्व से प्रेरित होती है। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक कर, मूल कर्तव्य नहीं है? तो मौलिक कर्तव्य देखते हैं कौन सा नहीं है, तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, राष्ट्रीय महत्व के स्थानों एवं स्मारकों की रक्षा करना। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन स्वर्ण सिंह समिति का एक सदस्य रहे? तो स्वर्ण सिंह समिति के सदस्य कौन रहे हैं देखना है हमें, तो इसका ऑप्शन सी सही है। जस्ट मिनट, इसका ऑप्शन सी सही है। A R Antulay, S S Ray और सी एम स्टीफन, ये तीनों स्वर्ण सिंह समिति के सदस्य रहे थे। स्वर्ण सिंह समिति 1976 में गठित की गई थी और इसी के आधार पर मौलिक कर्तव्य का लागू किया गया था। भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार। यह उपबंध किसमें किया गया है? तो ये उपबंध ऑप्शन बी अनुच्छेद 48 ए में किया गया है। तो अनुच्छेद 48 ए ध्यान रखिएगा, प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार का प्रावधान करता है। निम्नलिखित में से किस एक का संरक्षण भारतीय नागरिक का मूल कर्तव्य है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, वन्य प्राणी।
एक नागरिक के मूल कर्तव्य में कौन सा तत्व सम्मिलित नहीं है? तो देखते हैं इसका अस्पृश्यता मिटाने की ओर प्रयास करना, ये नागरिकों का नहीं, ये राज्य का कर्तव्य है, ये मौलिक अधिकार में शामिल है, मौलिक कर्तव्य में नहीं। बाकी देख लेते हैं कौन कौन से मौलिक कर्तव्य में शामिल है। प्राकृतिक पर्यावरण का की रक्षा करना और उसका संवर्धन करना, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को संजोए रखना और उसका पालन करना, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानवतावाद और ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना को विकास करना, ये मौलिक कर्तव्य में शामिल है। निम्नलिखित में से कौन भारत में मौलिक कर्तव्य में शामिल नहीं है? सॉरी, निम्नलिखित में कौन भारत के मौलिक कर्तव्य में शामिल है? तो इसमें हम देखेंगे बी, हमारी मिलीजुली संस्कृति की समृद्धि विरासत को सुरक्षित रखना, ये मौलिक कर्तव्य में है। अगला देखेंगे, मौलिक कर्तव्यों से संबंधित निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, उन्हें परमादेश का प्रभावी बनाया जा सकता है, उन्हें परमादेश द्वारा प्रभावी बनाया जा सकता है, ये सही नहीं है। बाकी जो जो सही है देख लेते हैं। उन्हें संवैधानिक प्रक्रिया से ही बढ़ाया जा सकता है, अस्पष्ट विधियों की व्याख्या के लिए उनका प्रयोग नहीं किया जा सकता, किसी विशिष्ट कर्तव्यों का पालन करना संवैधानिक कानून के क्षेत्र में आता है जिसे न्यायालय सुनिश्चित करता है या निश्चित करता है। निम्नलिखित में से कौन एक गलत है? तो देखते हैं, मौलिक कर्तव्य मौलिक अधिकारों का हिस्सा है, ये गलत है। जो सही है वो देख लीजिए। मौलिक कर्तव्य मौलिक अधिकारों का भाग नहीं है, बिल्कुल सही है। भारतीय संविधान के भाग चार क में मौलिक कर्तव्य गिनाए गए हैं, बिल्कुल सही। अनुच्छेद इक्यावन एक प्रत्येक भारतीय नागरिक के ग्यारह मौलिक कर्तव्यों की व्याख्या करता है, ये भी सही है। आगे देखते हैं, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन मूल कर्तव्य नहीं है? तो इसका आंसर देखते हैं, ए, लोक चुनाव में मतदान करना। बाकी जो जो शामिल है देख लेते हैं। ये लोक चुनाव में मतदान करना ये मूल कर्तव्य नहीं है, बल्कि राजनीतिक राजनीतिक अधिकार है। देखते हैं इसमें जो जो मूल कर्तव्य हैं देख लें। वैज्ञानिक प्रकृति विकसित करना, सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना, संविधान के प्रति निष्ठावान रहना और उनके आदर्शों का सम्मान करना। आगे देखेंगे, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में भारतीय संविधान में एक नया अध्याय जोड़ा गया था, तो ये मौलिक कर्तव्य अनुच्छेद इक्यावन क के अंतर्गत। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य नीति निषेध तत्व के सिद्धांत में बाद में जोड़ा गया? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, मुक्त कानूनी सलाह। भारत की प्रभुता, एकता, अखंडता की रक्षा करे और उसे अक्षुण्ण रखने के मूल कर्तव्यों को अनुच्छेद इक्यावन एक में, यस, अनुच्छेद इक्यावन ए में किस स्थान पर रखा गया है? तो ये रखा गया है तीसरे स्थान पे।
संविधान के किस अनुच्छेद में भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य शामिल है? तो ये इसका ऑप्शन हो जाएगा अड़तीस, अनुच्छेद इक्यावन क। आगे देख लेते हैं, निम्नलिखित में सुमेलित करना है, इधर भाग है उधर विषय है, तो नागरिकता बताना है हमें कि कौन सा सुमेलित नहीं है। तो उनतालीस को देख लीजिए, डी भाग पांच सुमेलित नहीं है। क्यों? क्योंकि ये भाग चार में आता है मौलिक कर्तव्य, चार क। बाकी नागरिकता भाग दो में है, सही है। भाग तीन में मूल अधिकार सही है। भाग चार में नीति निषेध तत्व सही है और भाग चार क में मौलिक कर्तव्य होना चाहिए। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किस एक कमेटी आयोग ने संविधान में मूल कर्तव्यों को सम्मिलित करने की प्रस्तुति की थी? तो ये स्वर्ण सिंह कमेटी, अनुच्छेद चाल, सॉरी चालीस का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त नागरिक मूल कर्तव्यों में निम्नलिखित में से क्या है? तो मूल कर्तव्यों में क्या सम्मिलित है देखते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, एक तीन चार। तो देख लेते हैं एक तीन चार कौन कौन सा है। मिश्रित संस्कृति की समृद्धि विरासत की रक्षा करें, सही है। मनोवैज्ञानिक सॉरी वैज्ञानिक मनोदशा और खोज की भावना का विकास करें, ये भी सही है। व्यक्तिगत और सामूहिक कार्यकलापों में सभी क्षेत्रों में उत्कृष्टता प्राप्त करने का प्रयत्न करें, ये भी सही है। तो ऑप्शन सी सही है, एक तीन चार। संविधान के बयालीसवें संशोधन द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत राज्य की नीति निषेध तत्व में जोड़ा गया? तो इसका आंसर बी हो जाएगा, उद्योगों के प्रबंधन में कामगारों की सहभागिता। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व भारतीय संविधान के भाग चार क या चार ए में वर्णित नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, अपने माता-पिता और गुरुजनों का आदर करें, ये सम्मिलित नहीं है। बाकी देखते हैं क्या-क्या सम्मिलित है। राष्ट्रीय ध्वज का आदर करना, भारत के सभी लोगों के मध्य भाईचारे की भावना विकसित करना, हमारी समग्र संस्कृति को मूल्यवान धरोहर की रक्षा करना, ये तीनों सम्मिलित हैं। सी ऑप्शन सम्मिलित नहीं है। आगे देख लेंगे, भारत के बयालीसवें संशोधन द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत राज्य की नीति तत्व में जोड़ा गया था? इसको देख लीजिए। तो ये है उद्योगों के प्रबंधन में कामगारों की सहभागिता। आगे देखें, ये हो चुका है अपने माता पिता, तिरालीस का सी हो जाएगा। चौवालीस देखते हैं, भारत के संविधान के अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की आवृत्ति कहाँ उल्लेख है? तो ये मौलिक कर्तव्य में, ऑप्शन सी चौवालीस का।
सॉरी, फिर से ध्यान रखिए, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अवृद्धि की बात है तो ये नीति निषेधक तत्व में होगा ना, डीपीएसपी चौवालीस का बी सही होगा, चौवालीस का बी है, ध्यान रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अवृद्धि कहाँ उल्लेखित है? तो ये राज्य के नीति निषेधक तत्वों में उल्लेखित है, ऑप्शन बी। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से विचार करना है तो संवैधानिक सरकार कौन है ये बताना है, तो देखते हैं इसका बी, जो व्यक्ति की स्वतंत्रता के हित में राज्य की सत्ता पर प्रभावकारी प्रतिबंध लगाती है, ये सही है। जो व्यक्ति की स्वतंत्रता के हित में राज्य की सत्ता पर प्रभावकारी प्रतिबंध लगाती है वो संवैधानिक सरकार है। आगे देखेंगे, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, तो देखते हैं इसका सी सही है, दूसरा केवल वही देख लेते हैं। मिनर्वा मिल्स वाद 1980 के निर्णय में उच्चतम न्यायालय ने यह व्यवस्था की कि केवल अनुच्छेद उनतालीस ख एवं ग में उल्लिखित राज्य के नीति निषेधक तत्वों को अनुच्छेद 14 और 19 में उल्लिखित मूल अधिकारों पर प्राथमिकता संवैधानिक है, ये सही है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य के नीति निषेधक तत्व के सिद्धांतों का में शामिल नहीं है, या निम्नलिखित में से कौन एक राज्य के नीति निषेधक सिद्धांतों का उद्देश्य नहीं है। तो चलिए देखते हैं, इसका ऑप्शन सी है, एक धार्मिक राज्य की स्थापना। बाकी ये शामिल नहीं है, बाकी जो शामिल है उनको भी देख लीजिए एक बार। एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना, सामाजिक आर्थिक न्याय को सुनिश्चित करना, एक धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना करना, ये सम्मिलित है, बाकी सी सम्मिलित नहीं है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से राज्य के नीति निषेधक सिद्धांतों के विषय में पहचान करना है। देखते हैं, तो ये सी सही हो जाएगा, केवल एक मद्य निषेध ये राज्य के नीति निषेधक तत्व में शामिल है। आगे देखते हैं, अगला है, निम्नलिखित में कौन भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक कर्तव्यों में सम्मिलित नहीं है? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी सही है, ये सम्मिलित नहीं है। क्यों? क्योंकि ये डीपीएसपी नीति निषेधक तत्वों में सम्मिलित है। बाकी जो सम्मिलित है मौलिक कर्तव्य में देखिए, देश की रक्षा करना और राष्ट्र की सेवा करना, हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझना और उसका परिरक्षण करना, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखना और हिंसा से दूर रहना, ये मूल कर्तव्य हैं। आगे देखें, भारत की संप्रभुता या भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण रखें, यह उपबंध किसमें है? तो यह डी मौलिक कर्तव्य में है। आगे देखते हैं, राज्य की नीति निषेधक तत्वों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें देखते हैं, इसका सी सही है, एक और दो।
ये तत्व देश के सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र की व्याख्या करते हैं, सही है। इन तत्वों के अंतर्विष्ट उपबंध की किसी न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, बिल्कुल सही है। ये नीति निषेधक तत्व न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, ये भी सही है। तो इसका सी हो जाएगा, दोनों सही है। आगे देखते हैं, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत की विदेश नीति के संबंध में है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, अनुच्छेद इक्यावन। भारत के संविधान के संदर्भ में राज्य के नीति निषेधक तत्वों के बारे में देखते हैं, तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ना तो ए सही है ना तो बी। आगे देखते हैं, राज्य के नीति निषेधक तत्व सहज अध्ययन के लिए निम्नलिखित में से कौन से भाग में विभाजित किए जा सकते हैं? तो ये तीनों सही है, समाजवादी, उदारवादी और गांधीवादी, तीनों में किए जा सकते हैं। यहाँ पे उदार बौद्धिकवाद है, बिल्कुल वही तीनों चीजें, समाजवाद, उदारवाद और गांधीवाद। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से भारत के संविधान में किसमें पर्यावरण संरक्षण एवं संवर्धन तथा वन एवं वन्य जीव की रक्षा का प्रावधान किया गया है? तो ये मौलिक कर्तव्य में पचपन का बी हो जाएगा। और नीति निषेधक तत्वों में भी ध्यान रखिएगा, इसमें ए बी भी है, तो ये दोनों सही हैं। पर्यावरण का संरक्षण, संवर्धन तथा वन एवं वन्य जीवों की रक्षा, ये सरकार राज्य का भी कार्य है और नागरिकों का भी, तो ये नीति निषेधक तत्व और मूल कर्तव्य दोनों में आएगा। आगे देखेंगे, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा किस अनुच्छेद के माध्यम से श्रमिकों की प्रबंध में भागीदारी सुनिश्चित की गई है? तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, तिरालीस ए के द्वारा। अब अनुच्छेद कौन सा सुमेलित नहीं है देखना है, तो देख लेते हैं। इसका डी अनुच्छेद अड़तालीस सुमेलित नहीं है, बाकी जो जो सुमेलित है देख लीजिए। उनतालीस ए सामाजिक न्याय एवं निःशुल्क सहायता, अनुच्छेद चौहत्तर ग्राम संगठन पंचायतों का संगठन, अनुच्छेद चौवालीस समान नागरिक संहिता, ये सुमेलित है। और अनुच्छेद अड़तालीस इसलिए गलत है क्योंकि न्यायपालिका और कार्यपालिका का पृथक्करण अनुच्छेद पचास के अंतर्गत आता है, अनुच्छेद पचास। भारत में विधिक सेवा प्रदान करने वाले प्राधिकरण निम्नलिखित में से किस प्रकार के नागरिकों को निःशुल्क विधिक सेवाएं प्रदान करते हैं? तो इसका आंसर ए हो जाएगा, एक लाख से कम वार्षिक आय वाले व्यक्ति को। आगे देखते हैं, भारत के संविधान के भाग चार में अंतर्विष्ट प्रावधानों के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो 59 का डी सही हो जाएगा। दो तीन देख लेते हैं, वे किसी भी न्यायालय में प्रवर्तनीय नहीं होंगे और इस भाग में अधिकथित राज सिद्धांत राज्य के द्वारा कानून बनाने को प्रभावित करेंगे। ठीक है, दोनों सही है।
आगे देखते हैं, भारत में न्यायपालिका एवं कार्यपालिका के पृथक्करण किसमें व्यवदेशित हैं? तो ये हैं राज्य के नीति निदेशक तत्व अनुच्छेद 50 में। चलिए फिर अगले चैप्टर में मिलते हैं।